नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsNetwork24 और मैं हूं आपके साथ ऋतु सिंह। सुल्तानपुर में बिजली विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आ रही है। जनपद के गोसाईगंज थाना क्षेत्र के तियरी पिछरौली गांव में बड़ा हादसा हुआ है। रास्ते से गुजर रहे 10 साल के लड़के पर बिजली का जर्जर तार गिर पड़ा। लड़के को गंभीर हालत में जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना के बाद ग्रामीणों में भयंकर आक्रोश है। ग्रामीणों का आरोप है कि बिजली विभाग से कई बार शिकायत करने के बाद भी जर्जर तार आज तक नहीं बदला गया। अगर बदला गया होता तो ये हादसा कभी नहीं होता।
क्या नाम है आपका?
तब ये हाल।
मोहम्मद रज़ा मेरा नाम है।
आपके गांव में क्या हादसा हुआ है?
ये तार जो है बराबर चाहे दो वर्षों से गिर रहा है और जर्जरता इसकी कंप्लेन भी किया गया था सर सोलह मई 2019 को, जिसमें वर्क आर्डर भी हुआ था, लेकिन जो है कुछ जो है किस वजह से रोक दिया गया, काम रोक रोक दिया गया और आज तक कोई काम नहीं हो रहा। और जो हुआ भी है उसमें जो है मानक के अनुरूप नहीं हो पाया है। डीएम महोदय से मैंने जो है सोलह मई दो हज़ार उन्नीस को शिकायत की थी और जिसको श्रीकांत जी ऊर्जा मंत्री से आदेश करा के लखनऊ से आए थे हम, और उसके बाद हुआ भी कार्य, लेकिन कुछ कार्य जो है जो किया भी गया है वो मानक के अनुरूप नहीं हुआ। और जो <clears throat> एक एक तरफ करके वो जो, जो है ठेकेदार और बजाज इलेक्ट्रॉनिक,
एक मोहल्ले का हुआ है, एक मोहल्ले का। पांच मोहल्ले हैं यहाँ।
आज जो लड़, लड़के के ऊपर तार गिरा।
आज ये लड़का जो है उसी की देन है कि जो है उससे जो जो तार गिरा, लड़का जो है उसी में चिपक गया था। ये तो गांव वालों ने डंडे से, सूखे डंडे से हटाया और लेके गए, जिसकी ये हाल है कि हो सकता बचे, हो सकता ना बचे। ये सिर्फ जो है जेई की और डिपार्टमेंट की लापरवाही है।